नवरात्रि के शुभ पर्व पर शुक्रवार 8 अक्टूबर को अत्याधुनिक स्वास्थ्य सेवा सुविधाओं से परिपूर्ण अभ्युदय अस्पताल का उद्घाटन हुआ। अस्पताल का उद्घाटन राज्यसभा सांसद पद्मश्री डॉक्टर विकास महात्मे के हाथों संपन्न हुआ। इस अवसर पर विधायक गोपीचंद पडलकर, श्रीमंत भूषण सिंह राजे होलकर, मनपा जलप्रदाय विशेष समिति सभापति संदीप गवई की विशेष उपस्थिति रही।
जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाइल्स ने न जाने कितने लोगों को परेशान कर रखा है, तो आज हम उसी सिलसिले में प्रवीण सहावे से बात करने जा रहे हैं, जिन्होंने आज ही अभ्युदय हॉस्पिटल का एक दूसरा ब्रांच Nagpur में लॉन्च किया है, जहां पर वे उसी से रिलेटेड और ढेर सारी बातें अपने पेशेंट्स को बताएंगे। ज़्यादातर ऐसे माना जाता है कि बदलती अपनी लाइफस्टाइल की वजह से, अपने लाइफस्टाइल में ज़्यादातर चेंजेस आने की वजह से फास्ट फूड की तरफ लोग ज़्यादातर भागते हैं और इसी का कारण सीधे अपने अस-, अ, श-, सीधे अपने शरीर पर पड़ता है। तो जानते हैं हम इसके कई सारे कारण और इससे बचने के उपाय सीधे अपने डॉक्टर से। अभी आपका ये सेकेंड ब्रांच का इनॉग्रेशन है, तो आपने यहाँ पे अपने पेशेंट्स के लिए और कौन सी कौन सी सुविधाएं पाइल्स के साथ में और उपलब्ध कराई है, उसके बारे में हमें बताएं।
अ, अभ्युदय पाइल्स लेज़र हॉस्पिटल में, अ, जो अभी द्वितीय शाखा का आज अनावरण हुआ है, इसमें हम लोगों ने पाइल्स के पेशेंट्स के लिए एडवांस लेज़र ट्रीटमेंट है, एडवांस BIEM technology जो ट्रीटमेंट है, जो कि मोस्ट एडवांस ट्रीटमेंट है, इन सब ट्रीटमेंट का हमने इंक्लूजन किया है। और साथ ही कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी ऐसा यूनिट है जिसके लिए पेशेंट को एडमिट होने की आवश्यकता नहीं, कोई एनेस्थीसिया की भी आवश्यकता नहीं होती। और ये ट्रीटमेंट उन महिलाओं के लिए है वो जिनकी नॉर्मल प्रेगनेंसी या नॉर्मल डिलीवरी हुई है और उनके बाद उनको, अ, यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस का प्रॉब्लम है या और गायनेकिक प्रॉब्लम्स है, उनके लिए कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी का नया यूनिट अभ्युदय पाइल्स लेज़र हॉस्पिटल की एक नई ब्रांच में हमने इस्टेब्लिश किया है। और पिछले 12 वर्ष साल से हम लोग, अ, ये हमारी सेवा देते रहते हैं, दे रहे हैं। और ये दूसरी शाखा का जो अनावरण आज हुआ, इसलिए मैं आप सभी लोगों का आभार व्यक्त करता हूँ कि समाज के प्रति हमको दूसरी सेवा की एक नई इनिंग स्टार्ट करने का मौका मिला। और अभ्युदय पाइल्स हॉस्पिटल में आयुर्वेद के साथ साथ एडवांस लेज़र ट्रीटमेंट का भी इंक्लूजन और पूरा समावेश हमने किया है।
हम अक्सर ऐसा देखते हैं कि पेशेंट्स को, अ, न, न जाने कितने तो भी इलाज के बावजूद भी उन्हें असर नहीं होता है उनकी दवाइयों का, तो आप उस चीज़ में उन्हें क्या रिकमेंड करेंगे?
अ, हर एक पा-, पाइल्स पेशेंट के लिए मेडिसिन ही ट्रीटमेंट नहीं है या हर एक पाइल्स पेशेंट के लिए लेज़र ट्रीटमेंट ही ट्रीटमेंट नहीं है। सबसे पहले उस ट्रीटमेंट करने के पहले, अ, हमको उस पेशेंट का डायग्नोसिस करना पड़ता है, उसका निदान करते हैं। जैसे हमारे अभ्युदय पाइल्स लेज़र से-, सेंटर में, अ, हम लोग वीडियो रेक्टोस्कोपी के माध्यम से, अ, इसका निदान करते हैं और इस निदान के बाद जो पेशेंट का डायग्नोसिस है उसके अनुसार इनिशियल हमारा मोटो रहता है कि हम लोग आयुर्वेद मेडिसिन से ही उसका इलाज करें, जो कि हमारी स्वयं की रिसर्च मेडिसिन है और इसके द्वारा हम लोग इसका ट्रीटमेंट करते हैं।
और अगर थर्ड और फोर्थ स्टेज के पेशेंट है तो उनको हम लोग लेज़र ट्रीटमेंट एडवाइस करते हैं।
तो ऐसा माना जाता है कि लेज़र ट्रीटमेंट से लाइक उन्हें लाइफ टाइम के लिए पूरी तरह से आराम हो जाता है और आगे फिर कोई भी प्रॉब्लम्स उन्हें फेस नहीं करनी पड़ती है। तो आप इस दौरान ऐसा होता है कि लोगों को पता नहीं होता है उन्हें कौन सा डाइट फॉलो करना है, नहीं करना है। लोग अक्सर गैर जिम्मेदार हो जाते हैं अपने डाइट को लेके, उनके बारे में हमारे व्यूअर्स को कुछ बताइए।
एक्चुअली हमारा डाइट सबसे इम्पोर्टेंट है। आपने लेज़र ट्रीटमेंट कर लिया और दूसरे दिन से नॉनवेज स्टार्ट कर दिया, स्पाइसी डाइट कर दिया, क्योंकि हम लोग Nagpur है और Nagpur लोग खाने के बड़े शौकीन हैं और मोस्टली हम लोग तो खाने के बहुत शौकीन हैं। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोगों को जो डाइट प्लान है वो फॉलो करना ज़रूरी है। इसलिए हम लोग लेज़र ट्रीटमेंट करने के बाद भी कुछ आयुर्वेद मोडालिटीज़ ऑफ ट्रीटमेंट है जो कि हमने रिसर्च करके बनाई है पिछले बारह सालों से, तो वो पेशेंट को लिख के देते हैं और बताते हैं कि इसको आपको इस हिसाब से डाइट फॉलो करना है ताकि ये बीमारी एक बार ट्रीटमेंट करने के बाद फिर से ना हो। पर ये ऐसा नहीं है कि आपने एक बार ट्रीटमेंट कर लिया और नेक्स्ट डे से आप स्पाइसी डाइट खाना शुरू करें, तो डेफिनेटली रिकरेंस ऑफ बॉडी है, क्योंकि कोरोना ने हमको सिखा दिया कि बॉडी में क्या चेंजेस हो सकते हैं। तो आहार ही हमारा सबसे बड़ा महत्वपूर्ण भाग है।
इसके साथ आपको लगता है क्या लोगों को कोई फॉर्मल या वर्कआउट कुछ रूटीन फॉलो करना चाहिए या योगा के साथ कुछ और, या सिर्फ दवाइयों से भी सारा निराकार हो सकता है?
नहीं, डाइट सबसे इम्पोर्टेंट है, उसके साथ में योगा, प्राणायाम। जैसे कि जो लोगों को कॉन्स्टिपेशन होता है, मैंने देखा है कि हमारे 90% पेशेंट्स कॉन्स्टिपेशन के होते हैं, यानी मलबद्धता के होते हैं। आजकल हमारा डाइट जो है, पहले हम लोग आउट फूड नहीं खाते थे, आउटसाइड फूड नहीं खाते थे, जो घर का खाना है वही खाते थे। आज हमारा आउटसाइड फूड खाने का चलन बढ़ गया है, तो उसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन जैसी समस्या है तो ये बढ़ गई है। तो ये समस्या ये आपका डाइट और मॉडिफिकेशन, रात में जागना, ये सब कम करना, साथ में आपको कुछ योगा प्राणायाम है। जैसे मैं हमारे निरंतर पेशेंट्स को बताते रहता हूँ कि योगा से आपका मैक्सिमम सिक्सटी परसेंट कॉन्स्टिपेशन आप ठीक कर सकते हो। रहा फोर्टी परसेंट जो कॉन्स्टिपेशन है, इसके लिए हमने कुछ रिसर्च मेडिसिन बनाई है, उसका अगर आप सेवन करते हैं तो आपको इनिशियल स्टेज में ही आराम हो सकता है और आपके जो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स है वो ठीक हो सकते हैं।
तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपके इस ज्ञान भरे बातों के लिए। तो आज हमने मुलाकात की प्रवीण सहावे से, जिनका जिनका आज ये सेकंड ब्रांच इनॉग्रेशन था अभ्युदय हॉस्पिटल में, पाइल्स हॉस्पिटल का। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद और नवरात्रि के लिए हमारे व्यूअर्स को कुछ संदेश देना चाहेंगे आप?
नवरात्रि के इस पावन पर्व पर मैं सभी श्रोताओं को, सभी दर्शकों को और सभी हमारे तमाम पेशेंट्स को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामना देना चाहूँगा। और इस नवरात्रि के नौ दिन उपवास करें। उपवास करने का मतलब ये नहीं कि हमारे सिर्फ डाइजेस्टिव सिस्टम को हैम्पर करें, हमारे मानसिक सिस्टम को भी हमको थोड़ा सा संतुलित करना ज़रूरी है। यम, नियम, आसन, प्रत्याहार, ध्यान, धारणा, समाधि, इन सभी का हमारे जीवन में समावेश होना, यही मुझे लगता है कि नवरात्रि की सबसे बड़ी उपलब्धि होगी। और आने वाली नवरात्रि इस साल भले ही हम गरबा ना खेल सके, तो प्रभु से हम प्रार्थना करते हैं, देवी माँ से प्रार्थना करते हैं कि आने वाली नवरात्रि हम धूमधाम से गरबा खेल के मनाएं और सभी लोगों को पुनश्च एक बार नवरात्रि की शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो आज हमने बात किया प्रवीण सहावे से, जहां पे हमने कई सारे कारण और उससे उपाय, उससे रिलेटेड उपाय भी हमने जाने हैं पाइल्स के माध्यम से। तो मैं शिवानी थोटे, कैमरामैन राजेश के साथ VKB news से। नमस्कार।